Hello students, welcome to our class maths with bhakuni sir. आज हम करने वाले हैं class 7 maths के chapter 2 से exercise 2.3 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन हमारे पास बचे हुए हैं। तो जैसा कि आपको पता है, इससे प्रीवियस वीडियोस में क्वेश्चन नंबर 4 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज अपनी वीडियो में इस एक्सरसाइज को हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो लास्ट तक हमारे चैनल के साथ बने रहिए और ध्यान से बिना स्किप किए वीडियो को देखते रहिए। आपको मैं गारंटी देता हूं कि आपको वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको बहुत ज़्यादा ये समझ में अच्छे से ये चैप्टर आ जाएगा। सो क्वेश्चन नंबर 5 को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 5 में लिखा हुआ है Sally plants saplings, Sally plants 4 saplings. जो सैली है वो क्या करती है, सैपलिंग्स में होते हैं पौधे, 4 पौधे लगाती है, ठीक है, इन अ रो, एक रो में 4 पौधे लगाती है, इन हर गार्डन, अपने गार्डन में। The distance between two adjacent saplings is 3/4 metre, find the distance between the first and the last saplings. क्या है इस क्वेश्चन का मतलब, आपको मैं समझा देता हूँ फिगर से। मान लिया एक रो है, ठीक है, सैली ने क्या किया, एक पौधा यहाँ पे लगाया, ओके, एक पौधा इधर लगाया, एक इधर एंड एक इधर। ये हो जाएगा नंबर 1 प्लांट, ये हो जाएगा नंबर 2, नंबर 3 एंड नंबर 4। इस तरीके से आप इसको समझिए, ठीक है। नाउ अब क्या कहता है, अब आप देखिए, in a row in her garden the distance between two adjacent saplings means दो, एक के बाद एक, एडजेसेंट मीन्स होता है जैसे ये है तो इससे पहले ये वाला, इन दोनों एक दूसरे के सीरीज में है, क्रम में है, तो इनके बीच का डिस्टेंस या इनके बीच का डिस्टेंस या इनके बीच का डिस्टेंस, ये क्या है, इक्वल है। आपको क्वेश्चन में गिवन है कि इनके बीच की जो इक्वल की, इनकी जो डिस्टेंस है वो इक्वल है, ठीक है। नाउ अब आप एक बात बताइए, आपसे पूछा गया है find the distance between the first and the last saplings. अब इस फर्स्ट सैपलिंग, इस लास्ट वाले पौधा जो लास्ट वाला है और ये पहला वाला है, इनके बीच में आपको डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है। तो आप सबसे पहले ये चेक करिए कि इनके बीच में गैप कितना है। तो ये इनके बीच में कितना गैप हो जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको हम लिख सकते हैं 1 गैप, यहाँ से लेके यहाँ तक हम लिख सकते हैं 2 गैप, और एक गैप ये है, इसको हम लिख सकते हैं 3 गैप। तो ये कहने का मतलब हो गया कि लास्ट वाले पौधे में और पहले वाले पौधे के बीच जो डिस्टेंस है वो, उनके बीच में गैप कितना है, 3 गैप है। ओके, अभी आपको समझ में आएगा कि मैं सब चीज़ें क्यों बता रहा हूँ, इजीली आप इस क्वेश्चन को कवर कर जाएंगे, ठीक है। अब आपसे ये कहता है कि एक गैप की जो डिस्टेंस है, मीन्स ये जो डिस्टेंस आपको दी है ये इस गैप की, ये आपके पास है 3/4 मीटर।
यहाँ से यहाँ तक पहले गैप की, सेकंड गैप की ये भी क्या हो जाएगी three upon four metre. And the third gap हमारे पास है, इसकी भी जो डिस्टेंस है वो है थ्री अपॉन फोर मीटर। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर देखते हैं नंबर ऑफ गैप्स कितना है, number of gaps between last and first saplings. तो आप देखेंगे कि गैप कितने हैं हमारे पास, थ्री गैप है हमारे पास। ठीक है, फिर हम लिख सकते हैं distance of one gap equal to three upon four metre. आप मुझे एक बात बताइए कि जब एक जो है यूनिटरी मेथड आपने पढ़ी होगी, अगर एक गैप की डिस्टेंस ये है तो थ्री गैप की डिस्टेंस कितनी होगी? जैसे कॉस्ट ऑफ वन पेन अगर मैं लिखूं कि फाइव रुपीज है, कॉस्ट ऑफ वन पेन फाइव है, तो थ्री पेन की कॉस्ट क्या हो जाएगी? आप क्या करते थे इसे इजीली थ्री से मल्टीप्लाई करते थे और आपका आंसर आ जाता था फिफ्टीन रुपीज़। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन आपने यूनिटरी मेथड में प्रीवियस क्लासेस में करे होंगे। तो यहाँ पे भी वही चीज़ है, जब डिस्टेंस ऑफ वन गैप हमारे पास थ्री अपॉइंट फोर मीटर दिया हुआ है और यहाँ पर टोटल गैप हमारे पास थ्री हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, तो हम सीधा यहाँ पर लिखेंगे जो हमें कैलकुलेट करना है, distance of the last saplings to the distance between, इसको लिख लेते हैं, अच्छे से लिख लेते हैं थोड़ा ताकि आपको एग्जाम में इसमें अच्छे नंबर मिल सकें। Distance between last saplings and first sapling. तो जब वन की डिस्टेंस ये है तो थ्री की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, मल्टी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री अपॉन फोर को। और आपको पता है मल्टीप्लाई करना, आपको मैंने पहले बताया हुआ है कि जब थ्री से थ्री को मल्टीप्लाई, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, this equal to nine, and four को वन से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये आ गया फोर। तो ये आपके पास एक फ्रैक्शन के फॉर्म में आ चुका है। अगर अब आप इसको अगर चेंज करना चाहते हैं किस फॉर्म में, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं मिक्स फ्रैक्शन की फॉर्म में, तो आपको मैंने मिक्स फ्रैक्शन में भी इसको चेंज करना बताया है, इसको आप लिख लेंगे easily two whole one upon four metre, ये हो जाएगा आपका आंसर। ये हो जाएगी total distance between, distance between four last saplings to first saplings. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं इस एक्सरसाइज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
सो स्टूडेंट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कुछ इसी तरीके का है जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फाइव भी किया था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में देख लीजिए, ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़िए तो आपको ईजिली फिर समझ में आ जाएगा कि क्या इस क्वेश्चन में करना है। तो ये क्या करें, Lipika reads a book for one three upon four hours every day. Lipika क्या करती है, किसी एक किताब को पर डे एवरी डे इतने घंटे पढ़ती है। ये किताब है, कोई बुक है, उसको एवरी डे रोज इतना आवर्स पढ़ती है। She reads the entire book in six days. वो क्या करती है, she reads the entire book in six days. उस बुक को इस तरीके से जब पर डे इतना पढ़ती है तो सिक्स डे में उस बुक को कंप्लीट कर लेती है। ठीक है, तो how many hours in all were required by her to read the book. आपको बताना है कि छः दिनों में आखिर उसने टोटल कितने घंटे उस बुक को पढ़ा, कितना बुक उसने पूरा पढ़ा। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो सबसे पहले कैसे क्वेश्चन को करें, देखिए आप इसको जनरली अगर सोच के देखें कि आप किसी काम को, मान लिया आप किसी बुक को, किसी बुक को आप, आप क्या करते हैं कि आप इसको टू आवर्स पढ़ते हैं। सपोज एक कोई बुक है, इसको आप टू आवर्स पर डे पढ़ते हैं। ठीक है, और आपने क्या किया कि आपने थ्री डेज में इस बुक को कंप्लीट कर लिया। कितने, थ्री डेज में। तो आप बता सकते हैं कि आपने इस बुक को कितने घंटे पढ़ा। देखिए पर डे आपने टू पढ़ रहे थे और पढ़ा कितने, थ्री डेज तक, तो कितना हो जाएगा टू टू टू, तो सिक्स हो जाएगा। और इसका सिंपल तरीका क्या होगा, आप इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्स आवर्स। इट मीन्स क्या हो जाएगा, उस बुक को आपने कितने घंटे पढ़ा, सिक्स आवर पढ़ा। बस यही है। बस यहाँ पर इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज ये है कि आपके सामने इसने फ्रैक्शन के फॉर्म में इस क्वेश्चन को लिख दिया है, तो इसमें कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। हम इसे इसी तरीके से सॉल्व करेंगे और फ्रैक्शन का मल्टीप्लिकेशन और सारी चीज़ें हम आपको पहले ही प्रीवियस वीडियोज़ में बता चुके हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि number of hours taken by Lipika. तो हमें लिख लेते हैं कि number of hours taken by Lipika to read a book every day is equal to, ये दिया है वन आवर थ्री अपॉन फोर। इसको आप एक क्या करेंगे, सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो four multiply one is four plus three is seven, यह आ जाएगा seven upon four hours. It means क्या हो जाएगा, हमें ये पता चल गया कि लिपिका एक दिन में उस बुक को इतने घंटे पढ़ती है, जो भी हमने एग्जाम्पल आपको बताया था टू आवर्स का। ठीक है, अब हम निकालते हैं नंबर ऑफ डेज। यहाँ पर लिखेंगे number of डेज। तो नंबर ऑफ डेज हम लिख लेंगे यहाँ पर कितना दिया है हमें, सिक्स डेज। सिक्स डेज में लिपिका ने उस बुक को क्या कर लिया है, कंप्लीटली रीड कर लिया है। तो हम यहाँ पर इजीली अगला स्टेप हम करेंगे। अब जो हम वहाँ पर कर रहे थे, हमने टू, टू आवर्स लिया था पर डे और थ्री डेज में कंप्लीट की थी, तो दोनों को मल्टीप्लाई किया था। तो उसी तरीके से यहाँ भी हम क्या करेंगे, ये पर डे का आवर्स है और ये सिक्स डेज है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। तो total number of, total number of hours required by her to read the book, to read the book. So students क्या हो जाएगा, सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा सेवन अपॉन फोर। और इस फ्रैक्शन को आप सिंपली फॉर्म यहाँ पर थोड़ा सा सिंपल कर सकते हैं। आपको पता है कि टू से हम सिक्स को भी डिवाइड कर सकते हैं और टू से फोर को भी। तो यहाँ पर सिंपली से कट कर लीजिए, टू टू जा एंड टू थ्री जा, और आपके पास आ जाएगा three multiply seven is twenty one upon two. और इसको आपको चेंज करना पड़ेगा मिक्स फ्रैक्शन के फॉर्म में। तो मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए प्रीवियस वीडियो में आपको जाना पड़ेगा, यहाँ पर दोबारा मैं नहीं बताऊंगा। तो प्रीवियस वीडियो में जाके आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हम एक फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। तो यहाँ डिवाइड करके यह हो जाएगा टेन वन अपॉन टू, ये हो जाएगा इतने आवर्स। इट मीन्स सिक्स डेज में इतना आवर्स लिपिका ने रीड किया उस बुक को। सो, इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हमने बच्चों इजीली कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन आपको रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में उसे जरूर लिखिए। तो आप चलते हैं आपके एक्सरसाइज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो स्टूडेंट्स आप करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको क्या दिया, देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आप इसको जनरली सोचेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि a car runs sixteen kilometre using one litre of petrol. एक लीटर पेट्रोल से एक कोई कार है वो सिक्सटीन किलोमीटर की जो डिस्टेंस है वो कवर कर लेती है, ठीक है। How much distance will it cover using two whole two upon three litre of petrol. देखो फ्रैक्शन फॉर्म में है इसलिए क्वेश्चन आपको थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, बट अगर इसको नॉर्मल क्वेश्चन में भी आपको एक एग्जांपल दूंगा, उस एग्जांपल से आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन कितना ईजी है। पहले थोड़ा सा जो हमें इसमें दिया हुआ है, जो गिवन है, जो नॉन चीज़ हमारे पास है, उसको हम इसमें लिख लेते हैं। देन आपको मैं एक ईजीली सा एग्जाम्पल दूंगा और अब इस क्वेश्चन को चुटकियों में कर लेंगे। सो, पहले हम लिखते हैं डिस्टेंस कवर, जो हमें गिवन है, हमें गिवन है डिस्टेंस covered by the car using 1 litre of petrol equal to question में आपको गिवन है 16 किलोमीटर। ओके, फिर है डिस्टेंस कवर जो हमें कैलकुलेट करना है, डिस्टेंस कवर्ड बाय यूजिंग, अब देखिए टू होल्ड थ्री अपॉइंट फोर, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए फोर टू जा एट और एट प्लस थ्री इलेवन, तो ये हो जाएगा इलेवन अपॉन फोर। तो इसको हम इलेवन अपॉन फोर लीटर भी लिख सकते हैं ऑफ, इसको आप ब्रैकेट में लिख लेते तो ज़्यादा सही रहेगा, ऑफ पेट्रोल। अब एक बात बताइए, आपको मैं अगर इजी सा यहाँ पर एग्जांपल पूछूं, मुझे ये बताइए कि अगर एक लीटर में आप फाइव किलोमीटर ट्रेवल करते हैं तो टू लीटर में कितना किलोमीटर ट्रेवल करेंगे? हर कोई इसका आंसर दे सकता है, कमेंट बॉक्स में आपको इसको लिखना है। यहाँ पे मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूँ आपके समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर आंसर क्या आएगा। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप ज़रूर लिखेंगे। वन लीटर में आप जाते हैं फाइव किलोमीटर तो टू लीटर पेट्रोल में आप कितना कवर करेंगे, तो ईजिली आपका आंसर हो जाएगा टेन किलोमीटर। हो जाएगा ना टेन किलोमीटर। कैसे? हमने सीधा जो ये यूनिटरी मेथड यहाँ पर यूज करी और फाइव को मल्टीप्लाई बाई टू कर लिया और यह आ गया हमारा आंसर फाइव इंटू टू टेन किलोमीटर। सो इसी तरीके से यहाँ पर भी वही बात है कि जब वन लीटर में सिक्सटीन किलोमीटर कवर कर रहा है तो इतने लीटर में क्या करेगा, तो sixteen multiply by eleven upon four. Okay, और यहाँ पर फोर से अगर इसको हम वन लिख लें तो फोर से इसको आप इजीली कट कर सकते हैं, डिवाइड हो जाएगा फोर और फोर मल्टीप्लाई इलेवन ही हो जाएगा फोर्टी फोर किलोमीटर। यही हो जाएगा आपका रिक्वायर्ड आंसर। यह आ जाएगा आंसर कि इतने लीटर में पेट्रोल में हमारी जो कार है वो इतना डिस्टेंस कवर कर लेगी। तो इसी तरीके से हमने इजी एग्जाम्पल्स इन क्वेश्चंस को समझना है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर सेवन भी समझ में आ चुका होगा। तो अब हम चलते हैं इस एक्सरसाइज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो स्टूडेंट्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में हमको इस एट के ए एंड पहले ए पार्ट को कंप्लीट करते हैं। तो कंप्लीट ए पार्ट में हमें क्या दिया हुआ है, provide the number in the box such that. इस बॉक्स में आपको बताना है कि कौन सा नंबर हमें लिखना होगा इस वाले क्वेश्चन को देखने के बाद। तो इसे करने का सीधा सा एक तरीका मैंने आपको बताया हुआ है कि हमारे हमने हमेशा सोचा हुआ है कि जो ये इक्वल के इधर वाली जो लेफ्ट साइड वाली जो वैल्यू होती है इसको हम लेफ्ट हैंड साइड वैल्यू बोलते हैं, और इसके जो राइट साइड पर होता है इसको हम राइट हैंड साइड की वैल्यू बोलते हैं। तो ये हमेशा अगर इक्वल का साइन लगा हुआ है इसका मतलब ये है कि आपके पास जो एल एच एस है वो इक्वल टू होना चाहिए आर एच एस।
ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ गया। अब एक बात आप समझ में, आपको समझ में समझनी है यहाँ पे कि एक बात बताइए कि यहाँ पर न्यूमरेटर हमारे पास टेन है। अगर मैं टू अपॉन थ्री को लिखूँ, देखिए थोड़ा देर इसको समझिए कि टू अपॉन थ्री को मैंने लिखा हुआ है। अब मुझे एक बात बताइए कि इक्वल के इधर मेरे पास जो न्यूमरेटर है वो टेन है और यहाँ फाइव है, तो मुझे ये टेन कैसे मिलेगा? मैं किस नंबर से टू पे मल्टीप्लाई करूँ कि मुझे टेन मिल जाए? तो ईजिली बात है कि मुझे फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। ओके, और डिनोमिनेटर में यहाँ थर्टी है, यहाँ थ्री है, तो इस थ्री से मैंने इसे क्या लेके आना पड़ेगा, थर्टी लेके आना पड़ेगा। तो थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करूँ कि थर्टी आ जाए, तो ये मैं क्या करूँगा, टेन से मल्टीप्लाई करूँगा और मेरे पास उसके बाद वैल्यू हो जाएगी five multiply two is ten and three multiply ten equal to thirty, और ये हमारे R H S means right hand side की जो वैल्यू है इसके इक्वल आ गई है। इट मीन्स जो बॉक्स के अंदर जो हमारी वैल्यू है वो ये वैल्यू है हमारे पास five upon ten, five upon ten इस बॉक्स के अंदर आएगा। तो यही हमारा क्या है, राइट आंसर है। ओके, आई होप आपके समझ में इजीली आ गया होगा। इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे तो आप उसे इजीली कर लेंगे। तो इस एट क्वेश्चन के सेकंड पार्ट को समझते हैं। सेकंड पार्ट में क्या क्या है, इसी से रिलेटेड है, इस फर्स्ट पार्ट से ही रिलेटेड क्वेश्चन है कि the simplest form of the number obtained in box. इस बॉक्स के अंदर जो नंबर मिला हुआ है इसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा। तो बॉक्स के अंदर हमें क्या नंबर मिला, हमें बॉक्स के अंदर मिला फाइव अपॉन टेन। तो फाइव अपॉन टेन को अगर हम सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करना चाहेंगे तो पता है हमें कि ये भी फाइव से डिवाइड हो जाएगा और ये भी फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो फाइव से करेंगे करेंगे तो फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन, तो ये हो जाएगा हमारे पास वन अपॉन टेन। और यही जो वन अपॉन टेन है यही हमारे पास क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा। इस फाइव अपॉन टेन को हम सिंपलेस्ट फॉर्म में इस तरीके से लिख सकते हैं। ये आपको मैं पहले प्रीवियस वीडियोस में बता चुका हूँ कि कैसे सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज किया जाता है। तो आई होप ये आपका फर्स्ट पार्ट तो कंप्लीट हो चुका होगा। अब आते हैं इसी तरीके से इसके सेकंड पार्ट पे। तो सेकंड पार्ट में क्वेश्चन में क्या कह रहा है, वही नंबर है, provide the number in the box. इस बॉक्स में आपको नंबर लिखना है सच दैट ये इक्वल टू ये। तो ये किस तरीके से क्वेश्चन होगा अब इसे समझना है। तो इस क्वेश्चन को सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करने के लिए वही आपको बार बार कंडीशन, अब मैं लिखूंगा नहीं L H S equal to R H S यहाँ पर लिखूंगा नहीं, आपको ये पता होना चाहिए कि जो लेफ्ट हैंड साइड वाली जो वैल्यू है इक्वल के इधर वाली, ये इक्वल होनी चाहिए राइट हैंड साइड वाली वैल्यू के इक्वल होनी चाहिए। बट यहाँ पर हमारे पास न्यूमरेटर 24 है और यहाँ पर न्यूमरेटर हमारे पास क्या है, 3 है। तो हमें यहाँ पर न्यूमरेटर क्या लेके आना पड़ेगा, 24 लेके आना पड़ेगा। तो 24 कैसे आ सकता है, तो मैं थ्री अपॉन फाइव को अगर लिखूँ मल्टीप्लाई, यहाँ पे इस अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ तो 24 कैसे आएगा, 8 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करूँ कि 24 आ जाए, तो ये हमारे पास 8 आता है। ठीक है, और फाइव से फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करूं कि सेवेंटी फाइव आ जाए, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन और ये आंसर हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन देखो सेवेंटी फाइव। और ये वैल्यू किसके इक्वल है, ये हमारे पास राइट हैंड साइड वाली जो वैल्यू है इसके इक्वल है। तो बॉक्स के अंदर कौन सी वैल्यू आ गई, देखो ये अपनी जगह पे थी, ये अपनी जगह पे थी, ये नंबर हमें पता करना था और ये नंबर हमने पता कर लिया है। तो यही नंबर हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा हमारे क्वेश्चंस का। अब ये सेकंड फॉर्म हमारे पास है, the simplest form of the number obtained in box. इस बॉक्स के अंदर इससे रिलेटेड जो बी का जो फर्स्ट पार्ट है उसी से रिलेटेड ये सेकंड पार्ट है। तो इस सेकंड पार्ट में आपसे कहा गया है कि इस नंबर का मीन्स एट अपॉन जो फिफ्टीन है, इस नंबर का जो सिंपलेस्ट फॉर्म, इसका जो सिंपलेस्ट फॉर्म है, सिंपलेस्ट फॉर्म वो क्या होगा आपको कैलकुलेट करना है। तो ये आपको मैं आप दे रहा हूँ होमवर्क, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है कि एट अपॉन फिफ्टीन का जो सिंपलेस्ट फॉर्म होगा वो क्या होगा, कमेंट बॉक्स में आपको उसका आंसर देना है। तो इस तरीके से हमने exercise 2.3 के को आज कंप्लीट कर लिया है। इसके जो फर्स्ट से एट क्वेश्चन तक सारे क्वेश्चन हमारे वीडियोस में कवर हो चुके हैं। तो इसी तरीके से हम नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट इसी तरीके से क्वेश्चंस को आपके सामने लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलें। तो इसी तरीके से अगर मैथ्स को ईजी तरीके से पढ़ना है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching.